Hello students, आपका सौगत है अपके अपने YouTube channel बैला जी एड़ीनर में आज हम बात करेंगे हर्ट बीट की हर्ट पीट क्या है हर्ट बीट कैसे जनरेट होती है हमारे बाडी में normal heartbeat कितनी होती है per minute की बात करें अगर heartbeat घटी और बढ़ती क्यों है तो ये बहुत सारी questions आपके दिमाग में आते रहते होंगे वो scientifically हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है heartbeat हमारी घटी और बढ़ती क्यों है हर्ट बीट लगभग कितनी होती है नॉर्मल और उसका emotional connection क्या है यह भी हम आपको बताने वाले कि हर्ट बीट क्यों घट बढ़ जाती है तो देखते हैं first of all यह देखें कि हर्ट बीट होती क्या हर्ट बीट चाहोती देखिए it is caused by the contraction and relaxation of cardiac muscle cardiac muscle means muscles related to the heart getting that we need to know the heart rejection german obrig solution so that you can hear my Quando is the cardiac muscle के मौते हैं अगर ही का है गोता है बलड को पंप किया जाता है हर्ट के तुर्व देख लेते हैं अगर ऐसा होता है क्या करता है बलड को पंप करता है थिनकी पंप करता है तो इस कंडिशन में दो चीज़ें आती हैं एक होता है सिस्टॉल और एक होता है डैस्टॉल यह समझने वाली बाते हैं थोड़ा सा अगर आप समझ गये तो सारी चीज़ें करता है की करते हैं तो कांडेक्ट करेंगा जब ब्लेड को पॉंप करेंगई उसके बाद में जैसे ब्लेड वापस Разlight के हट के अंदर फिल को जाता है तों क्या हो जाता है तों किर ब्लड को करेंगी उस समय क्या होगा हर्ट कांट्रेक्ट कर जाएगा शिकूर जाएगा बिल्कुल और उस condition को क्या कहेंगे सिस्टॉल और उसकी आदमें जब वापस हर्ट में blood-fill हो जाएगा तो फिर ऐस condition को क्या कहेंगे डीसेल एंश टॉल और यहां पिया होता व्लेट्ट कंडिशन में हो जाता है यह व्लाद के जँए सैप में यह बात हो गए. तो अब hostब होता है तो हर्ट में हर't कि στοक्टर की बात करें तो लो टाइप की समीं होती है एक यह वाली वाल्व इसको क्या कहते हैं tricuspid valve कैसी valve कहते हैе tricuspid valve और दूसरा वाला पार्ट जो हो गया वाला पार्ड जो हमारी AURTA होती है यह क्या है यह आर्टा की जो valve से यह क्या है rail bicuspid valve कैसी वाल्व है by Förde walk trycuspid valve और waicuspid valve जब एक बीसरे के बिल्कुल प्लोस आथी हैं एक दूसरे के बिल्कुल प्लोस आती है देखे यहाँ फे टाइका स्पीड़ भाल है तो उस समय कि होता है । होता है हर्ट साउंड जनेरेट होता है हर्ट साउंड यह जो हर्ट साउंड है हर्ट साउंड दो होता है मेली वैसे चार होते हैं एक होता है लग और एक होता है डप यह दो टाइप के क्या होते हैं हमारे साउंड अभी हम हर्ट बीट की बात कर रहे थे अफिर हम हर्ट होता है तो कुछ specific sound generate होती है इसी को क्या कहते है heart sound कहते हैं तो इसी heartbeat में हमें cover करना था क्योंकि यह इसी से related है ठीक तो जब heartbeat होती है यानि एक बार contraction और एक बार relaxation होता है तो यह sounds निकलते है love and dub clear हो गई बाद तो यह क्या है यह heart sound है अब जो heartbeat है generate कैसे हुई heartbeat आपकी generate हुई एक contraction से और relaxation से clear हो गई बात तो एक contraction और एक relaxation में कितना time लगता है यह भी देखने वाली बात है तो about to be 0.8 seconds लगता है heartbeat generate होने में एक heartbeat में कितना time लगेगा 0.8 seconds तो अब एक चीज़ और आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि जो heartbeat है वो normal कितना होता है per minute की बात करें तो 6200 यह 110 तक कर लेते हैं यह क्या होता है यह per minute होता है per minute normal heartbeat होती है 6200 यानि एक contraction और एक relaxation की बात अगर की जाए तो वह one minute में 6200 होता है यह normal heartbeat होती है अब heartbeat ज्यादा भी हो सकती है और heartbeat कम भी हो सकती है तो कब heartbeat ज्यादा होगी और कब heartbeat कम होगी यह भी देखने वाली बात है तो देखिए heartbeat आपके कब ज्यादा होगी और कब कम होगी अब आई आपके पॉइंट वाली वाद ठीक है इसको emotionally हम ऐसे connect करेंगे जब आप थोड़ा stress में होते हैं जब थोड़ा आप stress में होते हैं उस समय हमारी जो adrenal gland है adrenal gland क्या करती है एक hormone secret करते हैं इसको कहते हैं Cartisol क्या कहते हैं Cartisol Cartisol secreted during secreted during stress यह को क्या कहते हैं किस को Cartisol को कौन secret करता है यह secret करते है adrenal gland किस condition में जब हम stress में होते हैं यानि emotionally थोड़ा परेसान होते हैं थोड़ा इस्ट्रेस में होते हैं तो यह by कार्ड़्ट होता है कहा सेखरइट होता है डěरीक्ट बलड में सेखरइट होता है पता हेर्ट होता है reconsider तो यह हो गया कैसे के इनक्रीज्बंड के लिए कुल रिस्पॉंज वर नमका हर्मोन responsible है आप इस बात से connect कर पाए होंगे कि emotional region क्या होता है जिससे की heartbeat अपके बढ़ या घट जाती है तो किसके कराण होता है जब आप sudden condition में होते हैं like that जैसे आप stress में है तो उस समय काड़ सोल नाम का hormone secret होगा direct blood में जो कि heartbeat को क्या कर देगा बढ़ा देगा तो यह हो गई बात अगली चीज क्या है अगली चीज हर्ट बीट जो है कब low हो जाएगे normal heartbeat ज्यादा तो मैंने बता दिया जब थोड़ा सा stress में होते हैं तो heartbeat ज्यादा हो जाते हैं लेकिन heartbeat अब कम क्यों होगी इस बात को भी देख लेते हैं कि यह बिजीज है उस दिजीज का नाम है Bradycardia क्या नाम है Bradycardia अब यह Bradycardia क्या है जब heartbeat low हो जाए नार्मल आपकी क्या है 60-200 बिलो जब 60 हो जाए बिलो दा 60 heartbeat per minute अगर 60 से भी कम हो जाए तो इस condition को क्या कहते हैं इस condition को कहते हैं Bradycardia और यह एक टाइप की डिजीज है जो किसमें होती है ज्यादा तर old days के लोगों में ज्यादा होती है क्लियर हो गया हर्ट धीरे धीरे resting phase में जाने लगता है तो यहां क्या होता है Bradycardia होता है यहां heart beat 60 से नीचे जाने लगती है अब इसके effect क्या होंगे इससे heart failure का भी खत्रा रहता है ठीक है अब last वाली चीज़ जो अभी हमने बोली heart failure तो heart failure को भी देख लेते हैं heart जो होता है वह अचानक से beating करना बंद कर दे मतलब function करना बंद कर दे blood को pump करना बंद कर दे दिल की धड़कन जो है वो क्या हो जाए रुक जाए तो इस condition को क्या कहेंगे heart failure बोलेंगे NCRT में यह सारी चीज़ें चाहे heart beat की बात की जाए है और चाहे बात की जाए heart sound की और systol की diastol की और इससे पहले हमने जो आपको बताया blood pressure की यह सारी चीज़ें आपके NCRT में mention हैं ठीक अब एक शीज़ और रहे गई cardiac cycle तो cardiac cycle छोटी सी definition है देख लेते हैं cardiac cycle होती क्या है तो cardiac cycle क्या है एक contraction relaxation से दूसरे contraction relaxation तक या ऐसे कहें वन heart beat तू एनदर एक heartbeat से लेकर दूसरे heartbeat तक के बीच के duration को क्या कहते हैं उसके cardiac cycle क्या बोलते हैं cardiac cycle एक चीज़ जान लीजिए जहाँ heart की बात आएगी वहां वहार term जुड़ जाएगा cardiac जैसे heart muscles of the heart इसको क्या कहेंगे cardiac muscle बोलेगे समझ में आ गया तो अब cardiac cycle क्या है one heartbeat से लेके दूसरे heartbeat तक की बीच की duration को क्या बोलते हैं cardiac cycle बोलते हैं जिसमें एक contraction और एक relaxation होता है clear तो heartbeat हो गई यहां पर हमने क्या पता दिया heartbeat क्या है it is the it is caused by the contraction and relaxation of the cardiac muscle यह जो cardiac muscle है जब यह blood को pump करती है तो एक बार blood जो होता है contract हो जाता है और वापस जब blood आके fill होता है heart के अंदर तो फिर condition क्या होती है heart वापस relaxed condition में होता है इसको क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं die stole और जब heart contract होता है तो इसको से stole बोलते हैं तो एक contraction और एक relaxation को क्या कहते हैं हम कहते है heart beat समझ में आया दिल का धड़कना about to be 0.8 second का यह time होता है और पर मिनट की बात की जाए तो 6200 कितना 6200 heart beat होनी चाहिए नार्मल में यह ज्यादा कब होती है जब थोड़ा emotionally थोड़ा परिशान होते हैं stress आपके अंदर होती है तो एक hormone स्रावित होता है एक hormone secret होता है जब आप stress में होते हैं और उस hormone को क्या कहते हैं कार्टी स्वाल जो की heart beat को बढ़ा देता है heart beat कम कब होती हर्ट beat कम होने के कारण क्या होता है heart beat कम होने के कारण bready cardia होता है old days के लोगों को bready cardia जैसे समझ्या होती है तो यह overall concept किसका हो गया यह overall concept हो गया heart beat का clear तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब में क्या है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए अब इसके बाद हमारा circulation वाला पूरा टॉपिक खतम हो गया अब अगला टॉपिक आता है हमारा एक्स क्रीटरी सिस्टम यह तो आने वाले लेक्चर में हम आपको एक्स क्रीटरी सिस्टम के बारे में डीटेल में बताएंगे थैंक यू